Hello friend C G P S C HANDWRITTEN NOTES के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चलेगा आप लोग की क्लास स्टार्ट होने वाली है, तो आप लोग लिंक को शेयर कर दीजिए। उससे पहले आपको 10 सेकंड आपको लूँगा, एक बार आपको रिवाइज करा देता हूँ कि हमारा ऑफर चल रहा है केवल उन बच्चों के लिए जो किसी कारणवश पैसे के नाम से हमारा बैच ज्वाइन नहीं कर पाए थे, उनके लिए शानदार बैच है। केवल टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आपको अभी तक जितने भी टेस्ट हुए नौ महीने में वो सारे लिंक, लगभग सौ टेस्ट तक लिंक एक साथ आपको दे रहे हैं, ठीक। और आपका वर्ग दो का भी आपको टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ में मिल जाएगा, दोनों बैच लेते हैं फाइव नाइन्टी नाइन रुपीज़ में। तो तीनों ऑफर अभी केवल दो दिन के लिए है, तो देख लीजिएगा जिनको भी लेना होगा। और हमारा प्रैक्टिस सेट बुक भी आपको केवल नाइन्टी नाइन रुपीज़ में मिल रहा है। तो इन सभी की जानकारी आपको कुछ देर पहले बैच में मिल गई थी, तो देख लीजिएगा जिनको भी लेना होगा। क्लास के बाद आप लोग मैसेज कर दीजिएगा। और चलिए क्लास स्टार्ट होने वाला है, आप लोग तैयार हो जाइए, एक बार लाइव चैट ऑन कर लीजिए, उसमें आपको आंसर देना रहेगा, ठीक है। तो बस इतना ही जानकारी देना था, देख लीजिए कि यह मौका मत छोड़िएगा जिन लोग भी पैसे के नाम से अभी तक ज्वाइन नहीं किए थे। और परफेक्ट तैयारी हो जाएगा आपको, डेली रिवीजन कीजिए, टेस्ट दिलाइए, एक दिन में एक एक सब्जेक्ट कंप्लीट कीजिए, ठीक। चलिए बस इतना ही जानकारी देना था, क्लास स्टार्ट करते हैं, शेयर कर दीजिए आप लोग। व्हाट्सअप नंबर है, इसमें आप मैसेज करके जानकारी ले सकते हैं। चलिए स्टार्ट करेंगे, अब चलते हैं हमारे क्वेश्चन पे आज का। चलेगा, पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे लग गया है। चलिए पढ़ते हैं पहला क्वेश्चन क्या दिया। बहुत शानदार क्वेश्चनों का सेट है आज का भी। निम्नलिखित में कौन सा अभिक्रमिक अनुदेशन का सिद्धांत नहीं है? ठीक है, आपको बताना है इनमें से कौन सा अभिक्रमिक अनुदेशन का सिद्धांत नहीं है। अभ्यास का सिद्धांत, सक्रिय अनुक्रिया का सिद्धांत, पुनर्बलन का सिद्धांत, छोटे छोटे पदों का सिद्धांत। इसमें कौन सा अभिक्रमिक अनुदेशन का सिद्धांत नहीं है? अगर आप पढ़े होंगे तो आपको पता होगा कि कौन कौन सा अभिक्रमिक अनुदेशन के अंतर्गत आता है। तो देखिए, जो पुनर्बलन का सिद्धांत है, सक्रिय अनुक्रिया का सिद्धांत है और छोटे छोटे पदों का सिद्धांत, ये तीनों आपके अभिक्रमिक अनुदेशन सिद्धांत के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। अभिक्रमिक अनुदेशन सिद्धांत किसने दिया था, ये क्वेश्चन आपको बनता है। देखिए क्वेश्चनों में ही मैं बहुत सारा थ्योरी आपको कवर करा देता हूँ, तो आप आराम से देखा करें, पूरे अंतिम तक देखिए। तो स्किनर, ठीक है, जो स्किनर महोदय थे उन्होंने दिया था अभिक्रमिक अनुदेशन का सिद्धांत, ठीक है। तो यह स्वयं अनुदेशन की वह तकनीक था जिसमें विभिन्न छोटे छोटे पदों में विभाजित कर जो अधिगमकर्ता के समक्ष प्रस्तुत किया जाता था इसको, ठीक है। तो इसके अंतर्गत कौन कौन सा आता है, तो याद रखिएगा पुनर्बलन का सिद्धांत, सक्रिय अनुक्रिया का सिद्धांत, छोटे पदों का सिद्धांत, ये तीनों आपके आते हैं अभिक्रमिक अनुदेशन के अंदर। तो हमारा आंसर क्या बोला था, नहीं बोला था, नहीं को मार्क मार्क कर लिया करें क्वेश्चन में ताकि मिस्टेक मत हो। नहीं पूछा था, तो नहीं कौन सा, अभ्यास का सिद्धांत, ये नहीं आता। तो इसका पहला आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, अभ्यास का सिद्धांत। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन को आगे बढ़ते हैं। सेकेंड क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दिखाई दे रहे होंगे। सेकेंड क्वेश्चन है आपका, थॉर्नडाइक के उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत, S R theory, S R theory बोलते हैं इसको भी, थॉर्नडाइक ने दिया था एस आर थ्योरी। ये डायरेक्ट पूछ देता है एस आर थ्योरी किसने दिया है, तो याद रखिएगा एस आर थ्योरी किसने दिया है, तो थॉर्नडाइक ने दिया है, ठीक है। चलेगा, तो थॉर्नडाइक के उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत एस आर थ्योरी में सीखने की प्रक्रिया में क्या महत्वपूर्ण नहीं है, बताइएगा। क्रिया प्रसूत व्यवहार, उद्दीपक, अभिप्रेरक या अंतर्नोद, बताइए क्या चीज़ थॉर्नडाइक के एस आर पद्धति में महत्वपूर्ण नहीं है। चलिए कमेंट कीजिए नीचे लाइव चैट में।
चलेगा, कमेंट कीजिएगा आप लोग से भी। इसका आंसर देखिए क्या हो जाएगा, इसका ऑप्शन नंबर ए क्रिया प्रसूत व्यवहार, ये इंपॉर्टेंट है। बाकी आप तीनों उद्दीपक, अभिप्रेरक और अंतर्नोद, ये तीनों आपके थॉर्नडाइक का जो एसआर सिद्धांत के अंतर्गत महत्वपूर्ण माने जाते हैं, ठीक है। थॉर्नडाइक के उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत में सीखने की प्रक्रिया में क्रिया प्रसूत को शामिल नहीं किया गया, याद रखिएगा, ठीक है। जो क्रिया प्रसूत का सिद्धांत इसको हमने शामिल नहीं किया, बाकी ये तीनों हैं। चलेगा, आगे बढ़े। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीसरा। सभी क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है, आपके एग्जाम लेवल पे ही बने हैं, ठीक है। चाहे आप सी टेट की तैयारी कर रहे हो तो भी आपका बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन ही है। सी टेट हो गए, टीचर भर्ती हो गए और आपका सहायक शिक्षक के लिए हो गए, तीनों के लिए पैरेलल हम लोग क्वेश्चनों का सेट लेके आ रहे हैं जो आपको तीनों के लिए बेनिफिट है। चलिए तीसरा क्वेश्चन स्क्रीन पे है, छोटा दिखाई दे रहा होगा, पढ़ेंगे। निम्नलिखित में किस अधिगम को गेने ने अपनी अधिगम सोपानिका में सर्वाधिक निम्न स्थान पर रखा है? क्या बोला? निम्न मतलब कम महत्व पे दिया है। प्रत्यय का अधिगम, श्रृंखला अधिगम, संकेत अधिगम, शाब्दिक अधिगम। चलिए बताइए, चार अधिगम आपके सामने है, इसमें सबसे निम्न स्थान पे किसको रखा है? गेने ने। किसने बोला है? गेने। पढ़े हैं क्या आप गेने के बारे में? चलिएगा देखते हैं, नहीं पढ़े होंगे तो अभी जान जाएँगे। देखिए ऑप्शन में आप, आप लोग बताइएगा उसमें लाइव चैट में आंसर। देखिए जो मनोवैज्ञानिक थे रॉबर्ट एम गेने, इनका पूरा नाम क्या था? तो Robert, Robert M Gagne, M Gagne, ठीक है, रॉबर्ट एम गेने इनका पूरा नाम था, ठीक है। इन्होंने एक विशेष प्रकार के पदानुक्रम की व्यवस्था की थी, जिसमें क्या होता था, समस्या समाधान अधिगम को सर्वाधिक उच्च स्थान दिया जाता था, समस्या समाधान को सर्वाधिक उच्च स्थान दिया जाता था, जबकि निम्न स्थान पर किसको रखते थे? संकेत अधिगम, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। गेने के संकेत अधिगम परिस्थिति पावलोव द्वारा प्रस्तुत शास्त्रीय अनुबंध पर आधारित थी। जो पावलोव ने दिया था ना शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत, तो एक और याद कर लीजिएगा, शास्त्रीय, शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत किसने दिया है? शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत किसने दिया है? तो याद रखिएगा शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत किसने दिया है? तो पावलोव ने दिया है, ठीक है, पावलोव ने, ठीक, चलेगा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर थ्री का, क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, चलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन ऑफ चौथा आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, शिक्षण के दौरान आवाज़ में उतार चढ़ाव का उदाहरण है। आवाज़ में आप लोग को उतार चढ़ाव होता है जो टीचर पढ़ाता है तो, तो वो सब किसके अंतर्गत आता है? उद्दीपन परिवर्तन कौशल, समापन कौशल, पुनर्बलन कौशल, प्रस्तावना कौशल। चलिए बताइएगा, जो शिक्षण के दौरान आवाज़ में जो उतार चढ़ाव है वो किसके अंतर्गत आता है, किसका उदाहरण है? चलिए क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर करेंगे आप लोग।
क्वेश्चन नंबर चौथे का आंसर क्या हो जाएगा? देखिए, शिक्षण के दौरान जो आवाज़ में उतार चढ़ाव होता है वो उद्दीपन परिवर्तन कौशल के अंतर्गत होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। जितने जिन्हें जितने लोगों ने ऑप्शन नंबर ए बोला बहुत सही जवाब है आप लोग का, आप लोग पढ़ के आए हैं, ठीक है। क्योंकि इसमें बालक शाब्दिक साहचर्य के माध्यम से सीखता है और इसमें शाब्दिक अभिव्यक्ति निहित होती है, इसीलिए उद्दीपन परिवर्तन कौशल ये उतार चढ़ाव का उदाहरण है। चलेगा next question, question number five. Question number five आपके स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, आंसर करेंगे। निम्न में कौन सा संप्रेषण प्रक्रिया का तत्व नहीं है? संप्रेषण, संप्रेषण के अंतर्गत कौन सा नहीं आता? माध्यम, पुनर्बलन, प्रतिपुष्टि, अंतःक्रिया। चलिए बताइएगा क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर क्या होगा। फास्ट करेंगे, ठीक है, ज़्यादा क्वेश्चन करने की कोशिश करेंगे, जल्दी जल्दी आप लोग आंसर दीजिए, ठीक। और जो नए होंगे आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा ताकि समय रहते अगर जो भी नए क्लासेस हमारे आते हैं, वैसे प्रतिदिन आपके होने क्लासेस फिक्स हैं। शाम को सात बजे आपके प्रतिदिन क्लास होते हैं, संडे को बारह बजे से मैराथन क्लास होते हैं, पूरे हफ्ते भर का रिवीजन करते हैं हम लोग बारह बजे से, ठीक है। तो दोनों क्लासेस आपको डेली देखना है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, ठीक है, ताकि जो भी क्लास हो आपको थर्टी मिनट पहले आपको नोटिफिकेशन पर्सनली मिल जाता है। अगर आप सब्सक्राइब करके रखते हैं कोई भी क्लास नहीं छूटेगा। चलिए पांचवें का आंसर क्या हो जाएगा? देखिए पुनर्बलन संप्रेषण प्रक्रिया का तत्व नहीं है, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी। जो पुनर्बलन है ये संप्रेषण प्रक्रिया का नहीं है। तो कौन कौन है तो याद रखिएगा, माध्यम, प्रतिपुष्टि, अंतःक्रिया, ये संप्रेषण प्रक्रिया के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। Next question, question number six, मंडित मना बालकों की शिक्षा हेतु कौन सा उपागम उपयुक्त कहा जा सकता है? मंडित मना बालकों की शिक्षा हेतु कौन सा उपागम उपयुक्त कहा जा सकता है? व्यक्ति अनुदेशन, उच्च स्तरीय पाठ्य चर्चा, संवर्धन उपागम, त्वरण उपागम। चलिए बताइएगा इसका सही आंसर क्या होगा। Option number C, question number six का देखिएगा, जो मंडित मना बालक होते हैं उन बालकों की शिक्षा होती है व्यक्तिगत अनुदेशन का महत्वपूर्ण उपागम है। सबसे बेस्ट है व्यक्तिगत, क्योंकि आप उनकी कमजोरियों को समझेंगे और उनको पर्सनली आप देंगे अनुदेशन, तब तो वो सुधार पाएगा ना। तो व्यक्तिगत अनुदेशन का महत्वपूर्ण उपागम है। व्यक्तिगत अनुदेशन से मंदबुद्धि बालकों की शिक्षा की सफलता का पता लगाकर शिक्षक क्या करते हैं, उसी के अनुरूप कार्यक्रम तय करता है, ठीक है। मंदी मना का और क्या बोल सकते हैं हम लोग, तो इसको मंद बच्चे भी बोल सकते हैं, मंद बुद्धि वाले भी बोल सकते हैं ना, उसी का शब्द ही है, समानार्थी शब्द है मंदित मना या मंद बुद्धि भी बोलते हैं, तो मंद बुद्धि भी देगा तो भी यही आंसर आएगा, ठीक है। मंद बुद्धि जो बालक होते हैं उनको हम पर्सनली व्यक्तिगत अनुदेशन देकर उनके जो भी परेशानी है समस्याओं को कम कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सातों आपकी स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। निम्न में कौन सा कथन सत्य नहीं है बताइएगा। सीखना व्यवहार परिवर्तन की एक प्रक्रिया है, शिक्षा एक लक्ष्य उन्मुख प्रक्रिया है, विकास एक मात्रात्मक प्रक्रिया है, वृद्धि एक जैविक प्रक्रिया। ऑप्शन नंबर आपको बताना है चारों ऑप्शन में कौन सा सही नहीं बोला है ना, नहीं, कौन सा सही नहीं है, अच्छे से पढ़िएगा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात का आंसर करिए।
चलिएगा देखते हैं। पहला ऑप्शन क्या बोलता है, सीखना व्यवहार परिवर्तन की एक प्रक्रिया। बिल्कुल हम लोग कुछ भी सीखते हैं तो व्यवहार हमारा परिवर्तन होता ही है। शिक्षा एक लक्ष्य उन्मुख प्रक्रिया, बिल्कुल शिक्षा एक लक्ष्य उन्मुख प्रक्रिया है। वृद्धि एक जैविक प्रक्रिया, ठीक है, ये हमारा वृद्धि, हमारा जैविक प्रक्रिया, हमारे शरीर बढ़ना, ये जैविक रूप से बढ़ता है। लेकिन विकास एक मात्रात्मक प्रक्रिया नहीं है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, हमारा जो विकास है ये मात्रात्मक नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है, इसको हम लोग माप नहीं सकते। ठीक है, ये गर्भावस्था से प्रारंभ होकर मृत्यु पर्यंत तक चलती है। विकास शब्द का प्रयोग परिणामात्मक परिवर्तनों के साथ साथ गुणात्मक कार्य के लिए गुणात्मक परिवर्तन भी के अंतर्गत आता है। तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है जी, चलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठवां देखेंगे। क्षेत्र विशेष में बालक की विशिष्ट योग्यता एवं विशिष्ट क्षमता को क्या कहते हैं? उसका मूल्य कहते हैं, रुचि कहते हैं, अभिक्षमता बोलते हैं या अभिप्रेरणा बोलते हैं। ठीक है, बताइए क्या आएगा इसमें का। तो ध्यान दीजिएगा, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आप लोग बताइए। देखिए आप लोग टीटी भी दिला तो टीटी का पेपर, टेट का पेपर क्लियर किया आप लोग? कितने लोग टेट का पेपर किए हैं? तो टेट में ऐसा क्या नापना चाहते हैं? आपको कई बार ये क्वेश्चन कराया भी हूँ, इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग बताइएगा टेट में क्या चीज़ को देखना चाहता है, क्यों आपका पेपर लेता है टेट, टेट होता क्या है? तो याद रखिएगा टेट, चाहे वो टेट हो, चाहे आपकी विशेष योग्यता, विशेष क्षमता को नापने के लिए टेट लेता है, तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग, अभिक्षमता। ठीक है, तो जो टीटी का पेपर होता है वो आपके अभिक्षमता को नापता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टीटी करके पूछता है। ठीक है, चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन को आगे बढ़ते हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलेगा तो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नौवां, नाइन। ठीक है, क्या बोलता है नौवां क्वेश्चन देखेंगे। ब्रूनर की प्रतिबिंबात्मक अवस्था पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की किस अवस्था से मिलती जुलती है? तो दो चीज़ आप लोग याद रखिएगा, इस क्वेश्चन में दो चीज़ आप याद रखिएगा। प्रतिबिंबितात्मक अवस्था ये किसका है, ये पूछेगा क्वेश्चन, तो याद रखिए ब्रूनर का है। एक क्वेश्चन यहाँ से बनेगा। दूसरा बोलेगा संज्ञानात्मक विकास की अवस्था किसका है, तो पियाजे का। ये तो याद है आपको, लेकिन दो क्वेश्चन आपके क्वेश्चन में ही मिल गए। ठीक है, तो प्रतिबिंबात्मक अवस्था याद रखिएगा ब्रूनर का है। ये दोनों में किस अवस्था में समानता दिखती है? औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, संवेगात्मक गामक अवस्था या मूर्त संक्रियात्मक अवस्था या पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। चारों ऑप्शन आपके सामने है, आराम से देखिए और आंसर दीजिए लाइव चैट में। कुछ लोग कमेंट में आंसर देते हैं, उनको लाइव चैट के बारे में पता नहीं रहता, आप देखिएगा वहाँ पे लाइव चैट का ऑप्शन है। ठीक है, तो लाइव चैट ऑन करके वहाँ आपको आंसर देना रहता है। चलेगा, तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। तो ध्यान दीजिएगा, जो ब्रूनर की प्रतिबिंबात्मक अवस्था पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की पूर्व संक्रियात्मक अवस्था से मिलती जुलती है। इस अवस्था में क्या होता है, बालक अपने परिवेश की वस्तुओं को पहचानने लगता है, उनमें विभेद करने लगता है। ठीक है, भाषा की विकास भी इस अवस्था में महत्वपूर्ण होती है। तो एक क्वेश्चन और बनता है, भाषा विकास की सबसे महत्वपूर्ण अवस्था कौन सी है? तो पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। ठीक है, चलेगा आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दसवां, निम्न में व्यक्तित्व के गूढ़ सिद्धांत से संबंधित नहीं है। आपके सीटेट में आज ये क्वेश्चन डाले थे, ठीक है, जो सीटेट बैच वालों का आज पेपर था, आ, बाल विकास का, उसमें ये शानदार क्वेश्चन डले थे, इसमें का कुछ कुछ, ठीक है। तो उसमें और इससे छट के जो और बेहतर क्वेश्चन रहते हैं वो आपके टेस्ट सीरीज में डलते हैं, ठीक है। तो ज़रूर टेस्ट सीरीज ज्वाइन कीजिए आप लोग। बार बार मैं आपको बोलता हूँ, इतना खर्चा करके डी एड बी एड किए हैं, एक बार मौका मिला एक पोस्ट ले लीजिए, और दो सौ पाँच सौ रुपये मत देखिए, लाखों रुपये खर्चा करके डी एड बी एड किए, उसका म-, अस्तित्व ही अभी रह जाएगा। अगर आपको एक पोस्ट नहीं मिलता तो आपको लाखों रुपये बेकार चले जाएंगे, फिर पाँच साल बैठे रहिएगा। तो जिन लोग भी देख रहे हैं, अगर रजिस्ट्रेशन नहीं कराया हमारे बैच में तो ज़रूर जुड़िए, क्योंकि आप कहीं से भी पढ़े थ्योरी, जब तक आप हमारे टेस्ट सीरीज के क्वेश्चन नहीं सॉल्व कर पाए, मतलब आपकी तैयारी अधूरी है। अगर आपको चेक करना है कि मेरी तैयारी कितना है तो आप जरूर हमारे बैच ज्वाइन कीजिए, टेस्ट दीजिए डेली डेली आपको रैंक रिजल्ट टॉपर लिस्ट मिलता है, ठीक है। चलेगा, तो क्वेश्चन पे आ जाते हैं। निम्न में कौन सा व्यक्तित्व के गुण सिद्धांत से संबंधित नहीं है? फ्रायड, आई आइसेंक, कैटल या आलपोर्ट? चलिए बताइएगा। क्वेश्चन है दसवां का आंसर करेंगे, जिन लोग टेस्ट दिलाएंगे उनको तो आंसर पता होगा। बिल्कुल सही जवाब option number A Sigmund Freud, इससे संबंधित नहीं है। बाकी आपके कैटल, आइसेंक, आलपोर्ट, ये तीनों आपके व्यक्तित्व के गुण सिद्धांत से संबंधित है, ठीक है जी। चलिए आगे बढ़े क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, सृजनात्मकता समस्या समाधान की वह अवस्था है जिसमें व्यक्ति असंगत सूचनाओं पर ध्यान नहीं देता, उसे क्या कहते हैं? आयोजन, उद्भवन, प्रबोधन, अनुवादन। चलिए बताइए, ग्यारह क्वेश्चन के चार ऑप्शन आपके सामने हैं, बताइएगा कौन सा सही आंसर आएगा इसमें। सृजनात्मक समस्या की वह अवस्था जिसमें व्यक्ति असंगत सूचनाओं पर ध्यान नहीं देता, उसको क्या बोलते हैं? ऑप्शन नंबर बी उद्भवन बोलते हैं, याद रखिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन में आप लोग कंफ्यूजन हो जाते हैं क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आप सॉल्व किए नहीं रहते तो नए क्वेश्चन आ जाते हैं। उद्भवन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह, बोली जाने वाली भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है? अर्थ विज्ञान, वाक्य विन्यास, ध्वनिग्राम, रूपग्राम। बताइएगा बोले जाने वाली भाषा की सबसे छोटी इकाई। चलिए बताइएगा। बिल्कुल सही जवाब। ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, पहले भी आपको इस क्वेश्चन को मैं करा चुका हूँ क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बोले जाने वाली भाषा की सबसे छोटी इकाई ध्वनिग्राम है। ऑप्शन नंबर सी ध्वनिग्राम। बालक जन्म से रोने लगता है जिससे वह ध्वनि या आवाज़ निकालने लगता है। ये ध्वनियाँ क्या होती है? पूर्णतः स्वाभाविक, स्वचालित और नैसर्गिक होती है, इन्हें सीखा नहीं जाता, ठीक है। चलिएगा आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर तेरह, निम्न में से किस प्रश्न द्वारा सृजनात्मकता चिंतन को सर्वाधिक अच्छे ढंग से अनुमानित किया जा सकता है? मतलब एक टीचर को जानना कि मेरा जो बच्चा है तो सृजनशीलता का गुण है इसमें कि नहीं, ये कुछ बना सकता है कि नहीं, अपने मन से कुछ नया सोच सकता है कि नया विचार कर सकता है कि नहीं, तो कैसे जानेगा वो? क्या क्वेश्चन पूछ के उसको पता चल जाएगा कि बच्चे में सृजनात्मकता का गुण है कि नहीं? बताइएगा। क्वेश्चन आपके सामने है, इसे कौन बना स-, बता सकता है? आप बच्चों से पूछिए, कोई भी चीज़ ले लीजिए, इसको कौन बना, कौन बना, बना सकता है पूछिए।
इसे कितने भिन्न तरीकों से हल किया जा सकता है? क्या आप इसका उत्तर बता सकते हैं? सही उत्तर बताएं। ये चारों क्वेश्चन में ऐसे कौन सा क्वेश्चन है जो सृजनात्मकता चिंतन को दर्शाएगा? चलिए बताइएगा इसका सही आंसर क्या होगा। देखिए, सृजनात्मक चिंतन को सर्वाधिक अच्छे ढंग से अनुमानित करने वाला प्रश्न, इसे कितने विभिन्न तरीकों से हल किया जा सकता है, इस क्वेश्चन से आपको मिल जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी। देखिए, अब ये पूछेंगे बच्चा अलग अलग सोचने लगा, ऐसे भी कर सकते हैं सर, ऐसे भी तो कर सकते हैं, नए नए विचार उनमें उत्पन्न होंगे, नए नए सृजनशीलता का गुण उनमें आएंगे, तो इससे आप जान पाएंगे कि कौन बच्चा कितने प्रकार के विभिन्न तरीके दे रहे हैं। तो ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर है, ठीक है जी। चलेगा, क्वेश्चन नंबर चौदह देखेंगे। सूक्ष्म शिक्षण क्या है? मूल्यांकन शिक्षण, प्रभावशाली शिक्षण और श्रेणीयन शिक्षण या वास्तविक शिक्षण। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार रिपीटेड क्वेश्चन होते हैं ऐसे, ठीक है। कई बार इस सीटेट में पूछा गया क्वेश्चन है। बताइएगा सूक्ष्म शिक्षण क्या है। देखिएगा, जो ये सूक्ष्म शिक्षण, इसको और क्या नाम से जानते हैं? प्रभावशाली शिक्षण के नाम से जाना जाता है, ठीक है। सर्वप्रथम कब प्रयोग किए थे? तो 1963 में, याद रखेंगे सूक्ष्म शिक्षण का सर्वप्रथम प्रयोग किए थे 1963 में, ठीक है। इस प्रक्रिया में क्या होता है? कक्षा का आकार, समय, कार्य, सामग्री, ये सभी वातावरण को प्रदान करने के लिए छोटा किया जाता है, इसको छोटा रूप में। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, प्रभावशाली शिक्षक नाम से जानता है बोला, तो ऑप्शन नंबर बी सूक्ष्म शिक्षा क्या है? एक प्रभावशाली शिक्षण है। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह करेंगे, सुमेलित करना है आपको, बताइएगा हल, मैक्स डूगल, फ्रायड, मैस्लो। चलिए आप लोग मिला लीजिए इसको, एक दो मिला लीजिए। ऑप्शन तो आपकी इसमें शो नहीं हो पाएगा, अगले पेज में आएगा। चलिए ऑप्शन भी आ जाएगा तो मैं कोशिश करता हूँ ये, ठीक है, आ गया चारों ऑप्शन। चलेगा, मिला लीजिए। हल का कौन सा है, मैक्स डूगल का कौन सा है, फ्रायड का कौन, मैस्लो। ये लास्ट क्वेश्चन करते हैं, इस सेशन में यही समाप्त करते हैं आज, केवल फिफ्टी क्वेश्चन ही लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में इसके आगे क्वेश्चन करा देंगे, ठीक है। चलिए बताइएगा, चलिए मिलाते हैं। देखिए हल, हल का क्या है? प्रणोद अवकलन का सिद्धांत। सीधा ले जाइए इसको, यहाँ से उठा लीजिए, एक सेकंड रुकिएगा, चलेगा। ये हल को लेके आ जाइएगा यहाँ चार नंबर पे, ठीक है। तो ए का चार, हल का क्या है? प्रणोद अवकलन का सिद्धांत, ये हल का है। तो ए का चार किसमें किसमें दिखाई दे रहा है? ए में भी है, बी में भी है, डी में भी है, ठीक है। फिर अगला देखते हैं मैक्स डूगल का क्या है। आपको पता है क्या मैक्स डूगल का सिद्धांत? तो मैक्स मैक्स डूगल का क्या है? मूल प्रवृत्ति का सिद्धांत ही इन्होंने दिया था। तो बी का हो जाएगा दो, बी का दो किसमें किसमें है? आपके सी में भी है और डी में, ये दो तो कट गए ऊपर के, ठीक है। फिर आता है फ्रायड, फ्रायड का तो आपको सभी को पता होना चाहिए जी। फ्रायड क्या दिया था? मनोविश्लेषण सिद्धांत ही दिया था। तो सी का थ्री देख लेते हैं, इसी में है, तो ये ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो गया। तो एक बार अच्छे से याद कर लेते हैं।
हल का क्या है, तो हल का याद रखेंगे प्रणोद अवकलन का सिद्धांत, मैक्स टूगल का देखेंगे मूल प्रवृत्ति का सिद्धांत, फ्रायड का देखेंगे मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत और मैस्लो का क्या है आवश्यकता सिद्धांत। तो ये चारों आपके इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा, ठीक है। कई बार पूछा गया क्वेश्चन है। तो इस सेशन को यहीं समाप्त करेंगे। जिन लोग भी नए देख रहे थे वो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, ताकि डेली जो आपको सात पी एम वाली क्लास होती है वो भी मिल जाए, और जो बारह पी एम वाली जो संडे को पूरा मैराथन होता है चार पाँच घंटे का, वो भी आपको आ, समय से पहले आपको नोटिफिकेशन, पर्सनली नोटिफिकेशन मिल जाए। अगर आप चाहते हैं आपको पर्सनल नोटिफिकेशन चले जाए, क्लास मिस ना हो कोई भी, आप आपके एग्जाम में ये डायरेक्ट क्वेश्चन आपको देखने मिलेंगे, ठीक है। तो आप क्या करिए, सब्सक्राइब करके रखिएगा, ठीक है। और जिन लोग भी नए होंगे हमारे बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप देख लीजिएगा, आपको बता दूँ बैच के बारे में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारी पूरी डिटेल है, वहाँ व्हाट्सअप नंबर है, वहाँ आप कॉल भी कर सकते हैं और व्हाट्सअप करके आप डिटेल ले लीजिए, रजिस्ट्रेशन करा लीजिए। एक बार मौका मिला मिस मत कीजिएगा। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट सेशन में स्टार्ट करेंगे। तब तक के लिए best of luck.
Hello friend, CG PSC HANDWRITTEN NOTES के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चलेगा आप लोग की क्लास स्टार्ट होने वाली है, तो आप लोग लिंक को शेयर कर दीजिए। उससे पहले आपको 10 सेकंड आपको लूँगा, एक बार आपको रिवाइज करा देता हूँ कि हमारा ऑफर चल रहा है केवल उन बच्चों के लिए जो किसी कारणवश पैसे के नाम से हमारा बैच ज्वाइन नहीं कर पाए थे, उनके लिए शानदार बैच है। केवल टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आपको अभी तक जितने भी टेस्ट हुए नौ महीने में वो सारे लिंक, लगभग सौ टेस्ट तक लिंक एक साथ आपको दे रहे हैं, ठीक। और आपका वर्ग दो का भी आपको टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ में मिल जाएगा, दोनों बैच लेते हैं फाइव नाइन्टी नाइन रुपीज़ में। तो तीनों ऑफर अभी केवल दो दिन के लिए है, तो देख लीजिएगा जिनको भी लेना होगा। और हमारा प्रैक्टिस सेट बुक भी आपको केवल नाइन्टी नाइन रुपीज़ में मिल रहा है। तो इन सभी की जानकारी आपको कुछ देर पहले बैच में मिल गई थी, तो देख लीजिएगा जिनको भी लेना होगा क्लास के बाद आप लोग मैसेज कर दीजिएगा। और चलिए क्लास स्टार्ट होने वाला है, आप लोग तैयार हो जाइए, एक बार लाइव चैट ऑन कर लीजिए, उसमें आपको आंसर देना रहेगा, ठीक है। तो बस इतना ही जानकारी देना था, देख लीजिए कि यह मौका मत छोड़िएगा जिन लोग भी पैसे के नाम से अभी तक ज्वाइन नहीं किए थे। और परफेक्ट तैयारी हो जाएगा आपको, डेली रिवीजन कीजिए, टेस्ट दिलाइए, एक दिन में एक एक सब्जेक्ट कंप्लीट कीजिए, ठीक। चलिए बस इतना ही जानकारी देना था, क्लास स्टार्ट करते हैं, शेयर कर दीजिए आप लोग।